नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का Yuvashakti GK Quiz में। तो दोस्तों आज जो है कि Bihar D.El.Ed entrance exam 2024 के लिए hindi का न्यू प्रैक्टिस सेट नंबर 2 लेके आए हुए हैं, क्योंकि इससे पहले ऑलरेडी हम सभी 1 प्रैक्टिस सेट कंप्लीट कर चुके थे। अगर आप सभी कवर नहीं किए तो ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए ये प्रैक्टिस सेट में आपको 25 क्वेश्चन दिया जाता है, बिल्कुल आपके एग्जाम पैटर्न पर, और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आप सभी को कवर करवाया जा रहा है जो एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो लास्ट में आप सभी अपना स्कोर भी बताइएगा कि कितने क्वेश्चन आप सभी सही कर पा रहे पच्चीस क्वेश्चन में, क्योंकि आपके पेपर में पच्चीस क्वेश्चन पूछा जाएगा, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की सेशन को। फिर आज की सेशन को आप सभी लाइक करके शेयर अपने दोस्तों में जरूर कर दीजिएगा, इतना सा काम आप सभी जरूर कीजिएगा। आइए फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। पहला क्वेश्चन ये बन रहा है कि दिए गए मुहावरे का सही अर्थ वाला विकल्प कौन सा होगा। मुहावरा दिया हुआ है कि अढ़ाई दिन की बादशाहत का अर्थ क्या होगा, यानी कि अढ़ाई दिन की बादशाहत मुहावरे का अर्थ क्या हो जाएगा। अगर इन सेट में किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो अपना आंसर आपसे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताते चलिएगा। इतना सा काम आपसे पर डे जरूर कर लिया कीजिए, नेक्स्ट लेवल तक आपका तैयारी होगा। क्योंकि आपसे को बार बार कहते हैं कि क्वेश्चन का आंसर आपसे लिखा कीजिए, क्योंकि जिस क्वेश्चन का आंसर आप लिख देते प्रॉपर वो क्वेश्चन आपको याद हो जाता है। तो इतना सा काम आप पर डे कर लिया कीजिए, देखिए आपका स्कोर जरूर बढ़ेगा। Right answer option number B हो जाएगा, थोड़े दिन की शासन शौकत। ध्यान रखिएगा आप सभी, ऑप्शन में बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? कुछ आप सभी मुहावरे को याद रखिएगा जहां से क्वेश्चन आपके पेपर में पूछा जा सकता है। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए अंग अंग ढीला होना का अर्थ क्या होता है, तो बहुत थक जाना इसका अर्थ होता है। आंख दिखाना का अर्थ क्या होता है, तो गुस्सा से देखना, ध्यान रखिएगा, या गुस्से से देखना। आंख दिखाना का अर्थ गुस्से से देखना। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि आंखों में धूल झोंकना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, धोखा देना। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कान भरना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, चुगली करना होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला नोट कीजिएगा, मुंह में पानी भरना भर आना का अर्थ क्या होता है, तो दिल ललचाना, ध्यान रखिएगा। मुंह में पानी भर आना का अर्थ क्या होता है, दिल ललचाना। अगला क्वेश्चन नोट कीजिएगा, अंगूठा दिखाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, देने से साफ इनकार कर देना या समय पर धोखा देना भी होता है। अगला है ईद का चांद होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, बहुत कम दिखना। अगला क्वेश्चन याद रखिएगा, नमक मिर्च लगाना का अर्थ क्या होता है, तो बहुत चढ़ा बढ़ाकर कहना, ध्यान रखिएगा। नमक मिर्च लगाना का अर्थ क्या होता है, बहुत चढ़ा बढ़ाकर कहना। अगला क्वेश्चन याद कीजिएगा आप सभी, भीगी बिल्ली बनना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, डर जाना। अगला क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा, चिकना घड़ा होना का अर्थ क्या होता है, कुछ भी असर ना होना। देखिए ये मुहावरा का सिलेक्टेड क्वेश्चन है जहां से आपके पेपर में पूछा जा सकता है, तो इसे आप सभी याद जरूर कर लीजिएगा। अगर एक बार में याद नहीं होता है तो 2 से 3 बार इसको जरूर कवर कर लीजिएगा, यहाँ से प्रश्न आपको देखने के लिए मिल सकता है। घी के दिए जलाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है, खुशी मनाना।
अगला क्वेश्चन नोट कीजिएगा, छक्के छुड़ाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? बुरी तरह से पराजित कर देना या करना। अगला है कि चार चांद लगाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? शोभा बढ़ाना। अगला है कान खाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? शोर करना या परेशान करना। कान खड़ा होना के क्या अर्थ होता है? चौकन्ना होना, ध्यान रखिएगा आप सभी, चौकन्ना होना इसका सही होगा। अगला है कौवे उड़ाना मुहावरा का अर्थ क्या होता है? घटिया काम करना, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है दाल ना गलना मुहावरे का अर्थ क्या है? बस ना चलना। अकल का दुश्मन होना, मूर्ख होना। अकल के घोड़े दौड़ना, तरह तरह के विचार आना मन में। आंख चुराना यानी छिपाना। कान कतरना, बहुत चतुर होना। अगला है कि कान पर जू तक ना रेंगना, इसका अर्थ क्या है? कुछ असर ना होना। अगला क्वेश्चन नोट कीजिएगा, कानों कान खबर ना होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? बिल्कुल कुछ पता ना चलना। अगला है नाक में दम करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? बहुत तंग करना। अगला है मुंह की खाना, तो इसका अर्थ क्या होता है? हार मानना, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है मुंह ताकना का अर्थ क्या होता है? दूसरे पर आश्रित होना। दांत खट्टे करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? बुरी तरह से हारना। अगला है गले का हार होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? बहुत प्यार होना। हवा से बातें करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? बहुत तेज दौड़ना, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन नोट कर लीजिएगा, पानी पानी होना का अर्थ क्या होता है? लज्जित होना। देखिए हम थोड़ा सा फास्ट आपको इसलिए करें क्योंकि समय आपके पास कम है, कम समय में बहुत ज़्यादा चीज़ कवर करना है, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो आप सभी एकदम बिल्कुल माइंड को फ्रेश करके एकदम बिल्कुल आप सभी फास्ट में कवर कीजिए सारा चीज़ को। आकाश में बातें करना मुहावरा का अर्थ क्या होता है? बहुत ऊंचा होना। ये रिवाइज करने में आपको काफ़ी मदद करने वाला है, लास्ट समय में एक बार इसे जरूर देख लीजिएगा। खाक छाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? दर दर भटकना। होश उड़ाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? सुध बुध खोना। अगला है कि हवा लगाना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? असर ना पड़ना। खून चूसना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? बहुत परेशान करना। अगला है आंख मारना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? इशारा करना। गले का हार होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? बहुत प्रिय होना। ईद का चांद होना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? बहुत दिनों के बाद दिखाई देना। मैदान छोड़ देना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? हार मान लेना। हाथ साफ करना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? ठगना या मालामाल करना। अगला है कि आपसे बाहर ना होना का अर्थ क्या होता है? क्रोध से अपने बस में ना करना। मुंह में पानी आना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? दिल या मन ललचना, ध्यान रखिएगा। तो ये एक मुहावरा का कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चन था, इसे आप सभी याद जरूर कर लीजिएगा, काफी आपको मदद करने वाला है पेपर में। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन है कि शांत रस में नौवां रस मानने वाला आचार्य को क्या कहते हैं? तो इसे उद्भट कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन में एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, याद रहेगा। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि शांत रस के नौवां रस को मानने वाला आचार्य को क्या कहा जाता है, तो उद्भट कहा जाता है। अगला है निम्न विकल्पों में से निर्देशानुसार वाच्य परिवर्तन का विकल्प चुनिए, यानी कि वाच्य परिवर्तन को चुनना है।
वाच्य दिया हुआ है कि हम इतना नहीं चल सकते हैं, इसका भाववाच्य क्या होगा, यानी कि भाववाच्य बनाना है यहाँ पर कि हम इतना नहीं चल सकते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमसे इतना नहीं चला जाता है, ये इसका भाववाच्य ध्यान रखिएगा। यानी कि इसके भाव को बताया जा रहा है कि हम इतना नहीं चल सकते हैं या हमसे इतना नहीं चला जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा आप सभी, याद रहेगा आप सभी को। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित वाक्यों में से लोप चिन्ह का सही उदाहरण कौन सा है, यानी कि लोप चिन्ह आपको यहाँ पर बताना है। तो इस प्रकार से भी प्रश्न आपके पेपर में पूछा जा सकता है। देखिए बिल्कुल आपके एग्जाम पैटर्न पर ये प्रैक्टिस सेट आपको दिया जा रहा है, तो इसीलिए आपसे भी लास्ट में आपसे स्कोर बताइएगा कि 25 क्वेश्चन में आपसे कितने क्वेश्चन स्कोर कर पा रहे हैं। और फ्रेंड जितने भी जुड़े हुए आपसे क्लासेस को लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखिए हम आपके लिए चाहते हैं कि बेहतर से बेहतर कंटेंट लाएँ, जितना मेहनत हो सकता है उतना एफर्ट लगा के सारा कंटेंट आपके लिए तैयार करते हैं। बस आपसे क्या चाहते हैं कि सिर्फ क्लास को लाइक कर दीजिए। देखिए हम आपको हंड्रेड परसेंट देते हैं, तो आपका काम क्या है, तैयारी कीजिए, आप भी हंड्रेड परसेंट ध्यान रखिएगा आप सभी। और जितना आप सभी से चाहते हैं कम से कम आपसे क्लास को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, इतना सा काम आपसे जरूर कीजिएगा। तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएगा भारत की राजधानी डैश है, तो यही जो है कि आपका क्या है, लोप चिन्ह है। तो भारत की राजधानी कहाँ पे है, दिल्ली में ही, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो लोप चिन्ह की अगर बात किया जाए तो इसका correct answer option number B हो जाएगा, तो यही आपका क्या है, लोप चिन्ह है। तो ऑप्शन में ए बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, याद रहेगा आप सभी को। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि निम्नलिखित विकल्पों में से बहुव्रीहि समास के शुद्ध विग्रह की पहचान कीजिए। इनमें से कौन सा बहुव्रीहि समास का एक शुद्ध विग्रह है। सबसे पहले ये समझ लीजिए कि बहुव्रीहि समास कहते किसे हैं। तो आप सबको पता होगा कि इसमें ना तो प्रथम पद और ना ही अंतिम पद इसका प्रधान होता है। ध्यान रखिएगा, दोनों में से कोई भी पद इसका प्रधान नहीं होता है, यह किसी तीसरे अर्थ को संबोधित करता है। जैसे कह सकते हैं कि लंबा है उधर, अर्थात क्या होता है, गणेश होता है। या कह सकते हैं कि दस आनंद, जिसका दस आनंद है, यानी कि दस सरबला रावण, ध्यान रखिएगा। तो ये क्या है, बहुव्रीहि समास का उदाहरण है जो अपना अर्थ छोड़कर किसी दूसरे अर्थ को बताता हो। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा खगेश, यानी कि खगों का इस है जो, अर्थात क्या हो जाएगा, गरुड़ हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। खगों का इस है जो, अर्थात क्या हो जाएगा, गरुड़। ये बिल्कुल बहुव्रीहि समास का शुद्ध विग्रह होगा, ध्यान रखिएगा, ये सभी नहीं होगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, लंबोदर में क्या होता है, उसका विग्रह करने के बाद लंबा है उदर, जिसका अर्थात क्या होता है, गणेश होता है। अगला है दोहा मात्रिक छंद है, इसके विषम तथा सम चरण में क्रमशः डैश मात्रा होती है। आपको एक लेक्चर जो है कि छंद का देने वाले हैं, जो कि टॉपिक वाइज ही रहने वाला है, जिसमें आपको छंद गिनती करने के लिए बताएंगे कि छंद को आप सभी कैसे गिनती कर सकते हैं, कि किसमें कितना चरण होता है।
तो इसका correct answer option number B हो जाएगा, ग्यारह और तेरह होता है, ध्यान रखिएगा। अगर विषम की बात किया जाए तो विषम में ग्यारह होता है और सम चरण में तेरह होता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन है, जो किसी विषय का ज्ञाता हो उसके लिए एक शब्द होगा। कल के लेक्चर में आप सभी को अनेक शब्दों के लिए एक शब्द आपको बताए थे हम। चलिए बताइएगा आप सभी, जो विषय का ज्ञाता हो उसे हम सभी विशेषज्ञ कहते हैं, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से अंतर का अर्थ नहीं होता है। इनमें से कौन सा एक अंतर का अर्थ नहीं होता है? देखिए दूरी होता है, बिल्कुल होता है, शेष होता है, बिल्कुल होता है, हृदय भी अंतर का अर्थ होता है, जबकि आकाश अंतर का अर्थ नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्लियर है। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, जो पहले कभी ना हुआ हो उसे हम सभी क्या कहते हैं? जो पहले कभी ना हुआ हो उसे अभूतपूर्व कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अभूतपूर्व कहा जाता है। अगला है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। वाक्यांश दिया हुआ है कि विज्ञान से संबंध रखने वाला को क्या कहते हैं? जो विज्ञान से संबंध रखता है उसे हम सभी क्या कहते हैं? वैज्ञानिक कहते हैं। देखिए ये सीरीज आप सभी अगर कवर कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आपको स्कोर करने में समझ लीजिए काफ़ी आपको हेल्प करने वाला है, ध्यान रखिएगा आप सभी। बिल्कुल आपके एग्जाम पैटर्न पर तैयार किया गया है, जिस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाता है वही क्वेश्चन आपको दिया जा रहा है। एक्सपेक्टेड क्वेश्चन कवर कर रहे हैं जहां से पेपर में प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ये सीरीज आप सभी पर डे जरूर कवर कर लीजिए लास्ट तक, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है। देख लीजिए आपका स्कोर जरूर इंप्रूव होगा, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है, यानी कि इसमें त्रुटि वाला भाग आपको बताना है। क्वेश्चन दिया हुआ था, वाक्य है कि सूरज कुंड से प्रति वर्ष बड़ा मेला लगता है, इसमें कौन सा भाग त्रुटि है? तो right answer option number B हो जाएगा, ध्यान रखिएगा आप सभी। सूरज कुंड से नहीं होगा, यहाँ पर सूरज कुंड में होगा, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो यहाँ पर इसको काट के हटा सकते हैं कि सूरज कुंड में प्रति वर्ष बड़ा मेला लगता है, तो ध्यान रखिएगा यही गलत है आपका, से नहीं होगा। अगला है, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन कीजिए, यानी कि वह खाना डैश चुका है, तो कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं कि वह खाना जो है वो खा चुका है, ध्यान रखिएगा आप सभी, वो खाना क्या कर चुका है, खा चुका है, तो यहाँ पर खा चुका है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, जो कहा ना जा सके उसे क्या कहते हैं? तो जो कहा ना जा सके उसे हम सभी अकथनीय कहते हैं, ध्यान रखिएगा, याद रहेगा आप सभी को, जो कहा ना जा सके उसे अकथनीय कहा जाता है। अगला है, जो समय की सृष्टि के अनुकूल हो तो उसे हम सभी समयानुकूल कहते हैं। जो समय की सृष्टि के अनुकूल हो उसे हम सभी क्या कहते हैं, समयानुकूल कहते हैं, यानी कि option number B sorry D correct answer हो जाएगा, ध्यान रखिएगा आप सभी।
अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, जो सब कुछ जानता हो, तो जो सब कुछ जानता हो उसको हम सभी सर्वज्ञ कहते हैं। ध्यान रखिएगा आप सभी, क्या कहते हैं जी? सर्वज्ञ कहते हैं, जो सब कुछ जानता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य संबंध कारक का सही उदाहरण है? इनमें संबंध कारक के बारे में बात किया गया है, तो संबंध कारक के बारे में आपको बताए थे ना कि आ कारक का कितना भेद है, आठ भेद हैं। चलिए बताइएगा आप सभी, इनमें से संबंध कारक का कौन सा उदाहरण है? तो इसका correct answer option number D हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, संबंध कारक में आपको क्या बताया, इसका चिन्ह क्या होता है, का होता है, की होता है, बताए थे ना आप सभी को। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पर देख सकते हैं का दिया हुआ है, दिया है ना कि गंगा का पुत्र भीषण वान चलाने में बड़े बड़ों के कान काटते थे। ध्यान रखिएगा आप सभी, तो का के के हो गया, का की के हो गया, ये सभी संबंध कारक का चिन्ह है। ध्यान रखिएगा आप सभी, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, क्वेश्चन है कि मुझे बाजार से कुछ लाना है, वाक्यांश में से, सॉरी वाक्य में से कौन सा सर्वनाम है? मुझे बाजार से कुछ लाना है, तो कुछ किसके लिए प्रयोग होता है पता है सर्वनाम में आप सभी को, सबका नाम को हम सभी क्या कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं। तो कुछ होता है अनिश्चित चीज के लिए, ध्यान रखिएगा आप सभी, यानी कि यहाँ पर अनिश्चयवाचक सर्वनाम हो जाएगा। Option number D correct answer हो जाएगा, ध्यान रखिएगा आप सभी, option number D correct answer हो जाएगा, अनिश्चयवाचक हो, हो जाएगा। निजवाचक में क्या होता है, इसमें निजी वस्तु का बोध होता है, जैसे कि ये मेरे बारे में कह सकते हैं कि ये काम हम स्वयं कर सकते हैं, यानी कि ये निजी बात हो चुका है। संबंधवाचक में जहाँ पर संबंध की बात किया जाए, निश्चयवाचक में क्या होता है, जहाँ पर निश्चित वस्तु या व्यक्ति का बोध हो वहाँ पर निश्चित होता है। अगला है, जिसकी गर्दन सुंदर हो उसे क्या कहते हैं, तो जिसकी गर्दन सुंदर हो उसे हम सभी सुग्रीव कहते हैं, ध्यान रखिएगा, डी करेक्ट आंसर होगा। अगला है लौकिक, इसका अर्थ क्या होगा, तो जो इस लोक की बात हो उसे हम सभी क्या कहते हैं, लौकिक कहते हैं, जो इस लोक की बात हो, ऑप्शन में डी करेक्ट आंसर होगा। अगला है पुरुष एवं स्त्री की जोड़ा को क्या कहते हैं, तो इस जोड़ा को हम सभी दंपत्ति कहते हैं, क्या कहते हैं जी, दंपत्ति कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कार्य को नए ढंग से करने की पद्धति को क्या कहते हैं, तो जो कार्य को नए ढंग से करता है उसे नवीनीकरण कहा जाता है, क्या कहा जाता है, नवीनीकरण कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा, निश्चित समय के भीतर पत्र का उत्तर ना प्राप्त होने की दशा में अनुबोध के रूप में भेजा जाने वाला पत्र को क्या कहा जाता है, तो इसे अनुस्मारक कहा जाता है। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन में डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, अनुस्मारक कहा जाता है। अगला है वही रंग का विलोम शब्द है, तो देखिए वही रंग का क्या होता है, अंतर रंग होता है, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन में एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, अंतर रंग होता है वही रंग का। अगला है अनागत का विलोम क्या हो जाएगा, तो अनागत का हो जाएगा आगत, ध्यान रखिएगा आप सभी, आगत हो जाएगा अनागत का। अगला है, मुझे बाजार से कुछ लाना है, वाक्य में कौन सा सर्वनाम है? तो क्या बताएं, मुझे बाजार से कुछ लाना है, तो यहाँ पर कुछ की बात किया गया है तो अनिश्चित वाचक सर्वनाम हो जाएगा। शायद मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन रिपीटेड है आपका। हम्म बिल्कुल ये क्वेश्चन आपका रिपीट था। चलिए कोई बात नहीं है, इस क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा आप सभी। ये क्वेश्चन आपके लिए है जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में संभाव्य भविष्य काल की क्रिया का प्रयोग हुआ है। इनमें से कौन सा संभाव्य भविष्य काल की क्रिया का प्रयोग हुआ है? चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पे दिए हुए हैं, चार ऑप्शन में आपको अपना आंसर नीचे कमेंट करके जरूर बताना है। और 25 क्वेश्चन में कितने स्कोर कर पाए नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि एक क्वेश्चन रिपीट था आपका तो 24 क्वेश्चन ही है, तो आंसर आपसी को बताना है कि कितना स्कोर कर पाए हैं। बिल्कुल ऑथेंटिक आपसे बताइएगा, जितना स्कोर किए हैं बस उतना ही आपसी को बताना है। अगर गलती भी हुआ है तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि माइनस मार्किंग नहीं है आपके पेपर में, तो बिल्कुल टेंशन फ्री होकर आप सभी को पेपर देना है। तो मिलते हैं, जय हिंद, वंदे मातरम। ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा। जाते जाते फ्रेंड क्लास को लाइक करके शेयर अपने दोस्तों में जरूर करके जाइएगा। इतना सा काम आप सभी जरूर कीजिएगा। जय हिंद।